Hello friends, welcome to my channel, myself ABHISHEK SRIVASTAVA. दोस्तों, वर्कशॉप साइंस टॉपिक के अंतर्गत work power and energy series की ये पार्ट नंबर 3 वीडियो आपके सामने लेकर उपस्थित हूँ, जो nimi पैटर्न के अनुसार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के माध्यम से सभी क्वेश्चन को हल कराया जाएगा, जो CITS व ITI students के लिए बहुत ही उपयोगी है। दोस्तों, हमारे चैनल पर जो भी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक तथा शेयर करना न भूलें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे और हम इसी तरीके से आपके लिए नई वीडियो बना सकें। दोस्तों, बेसिकली इस पार्ट में हम न्यूमेरिकल पोर्शन की चर्चा करेंगे और एक नए स्तर के न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाने में सक्षम हो सकेंगे। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। In order to do work, energy is transferred or converted, used up, lost, lost or transferred. तो किसी कार्य को करने में ऊर्जा का क्या होता है, ट्रांसफर होता है या कन्वर्जन होता है, यानी ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में क्या होती है, कन्वर्ट होती है, परिवर्तित होती है, या ऊर्जा क्या होती है, स्थानांतरित होता है। तो कार्य करने में क्या होता है, ऊर्जा का या तो स्थानांतरण होता है या ऊर्जा का क्या होता है, परिवर्तन होता है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन सही क्या हो जाएगा, ट्रांसफर्ड और कन्वर्टेड। अंडरस्टूड। आगे के क्वेश्चंस पे चलते हैं। Output of a truck is 4500 joule. Output of a truck is 4500 joule. Output means क्या, अगर आउटपुट है तो मींस क्या है, this is the BHP और IHP। आपको समझना चाहिए, यूजफुल पावर है। So this is the BHP। BHP means क्या, 4500 joule and its efficiency is 50%। Efficiency कितनी दी गई है, बोलो बोलो, एफिशिएंसी कितनी दी गई, एफिशिएंसी दी गई है आपको 50%। So input energy is provided. Input energy means IHP यानी इंडिकेटेड हॉर्स पावर। आप लोगों ने एफिशिएंसी क्या पढ़ा है, तो एफिशिएंसी यहां से क्या निकलेगी, 50/100 मींस 1/2। तो एफिशिएंसी इक्वल्स टू आपने क्या पढ़ा है, एफिशिएंसी इक्वल टू पढ़ा है आपने इनपुट अपान आउटपुट, are आपने क्या पढ़ा है, BHP अपान IHP। तो इनपुट कितना दिया आपने, नहीं पता। आउटपुट कितना है 4500 जूल और इनपुट आपको नहीं पता, या IHP आपको नहीं पता। एफिशिएंसी की वैल्यू रखो 1/2 इक्वल टू 4500 अपान इनपुट, और यहां से आपका इनपुट कितना आ जाएगा, तो यहां से इनपुट आपका आ जाएगा 2 इंटू 4500 मीन्स आपका कितना आ जाएगा 9000 जूल। अंडरस्टूड। नेक्स्ट वीडियो पर चलते हैं। A bus travels with a constant force of 5000 newton. देखिए बस पर जो ट्रेवल हो रहा है उस पर फोर्स लग रहा है कितने न्यूटन का, 5000 न्यूटन का। And work done by bus, work done means कितना, W, W equal to कितना 2500 joule. So distance, what is the distance travelled by bus means आप यहां पर फार्मूला अप्लाई करेंगे W equals to F into D, means D equals to W upon F। तो W upon F means कितना, W आपका 2500 जूल और अपान F means कितना 5000, मीन्स 25 1 जा 25, 2 जा 500, मीन्स आपका कितना आ जाएगा 0.5 metre. So what is the answer, 0.5 metre is the correct answer for this question. कैसे हुआ, W equal to F into D आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है, F की वैल्यू दी रखी है, W की वैल्यू दी रखी है, तो D equal to W upon F से आपका कितना आ गया 0.5 metre. Okay, formula for potential energy, previous video में आपको मैंने बताया था कि formula for potential energy equals to क्या होता है, U equals to mgh, where m क्या है, मास ऑफ the object, ठीक है, मास ऑफ the object, ठीक है। G की वैल्यू क्या होती है, G equal to होता है ग्रेविटी, G equal to क्या होता है ग्रेविटी, और H equal to क्या होता है हाइट, H equal to क्या होता है हाइट, ठीक है, फ्रॉम सरफेस, ठीक है। तो ये होता है mgh। अगर आपसे काइनेटिक एनर्जी का पूछा जाए तो आप क्या बताओगे, हाफ mv square. वहां m क्या है, mass of the object, and v क्या है, वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, पावर is defined as. तो पावर कैसे डिफाइन किया जाता है, the rate to do work, कार्य करने की दर को क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं। और फार्मूला इसका क्या निकलता है, P equal to W upon T। P equal to क्या निकलता है, W upon T।
Power, power equal to W upon T। तो W upon T यहाँ पर देखिए क्या है, तो देखिए यहाँ से कुछ गलत हो गया है। W यहाँ पर इस W को वर्क न लेके W equal to mg वाला कर लेंगे तब ये सही हो जाएगा। या यहाँ पर आप क्या कर दें, फोर्स कर देते हैं, तो फोर्स इंटू डी, क्योंकि W equal to क्या होता है, फोर्स इंटू डी और अपान टी, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बट यहाँ पर ये जो W का सेंस है, तो W means क्या हो जाता है, mg, क्या हो जाता है, mg, kilogram भार, ठीक है। तो W equal to mg, तो यहाँ से W upon T means क्या, F into D upon T, तो P equal to F into D upon T, तो यहाँ पर हम A option को करेक्ट कर देंगे। Joule is the unit of, क्या किसकी यूनिट है, पोटेंशियल एनर्जी। बोले एनर्जी की यूनिट, जो वर्क का मात्रक वही एनर्जी का मात्रक, काइनेटिक एनर्जी का भी है, वर्क का भी है, तो मीन्स इसका आंसर क्या हो जाएगा, all of the above is the correct answer for this question. Next video की बात करते हैं, the next list chapter की, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की। The law of conservation of energy is a statement, क्या है कि ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है, केवल ऊर्जा को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में क्या किया जा सकता है, कन्वर्ट किया जा सकता है। तो यहां से क्या लिखा, energy must be conserved and you are breaking a law if you waste energy. This is the not the law of conservation of energy. तो this is the statement wrong. The supply of energy is limited, so we must conserve it. This is not also rule. The amount of energy is constant. This is the correct statement. ठीक है, this is the law of conservation. Energy cannot be used faster than it is created. This is also not correct statement. So option number C is the correct option. The amount of energy is constant. Okay, next चलते हैं। Water stored in a dam possesses, मतलब जो बड़े बड़े बांध हैं, ठीक है, वहां पर आप देखते हैं वाटर स्टोर होता है, तो वाटर एक डैम में जो वाटर स्टोर होता है उसमें कौन सी एनर्जी होती है, नो एनर्जी, कोई एनर्जी भी नहीं, तो ऐसा नहीं, एनर्जी होती है। इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी नहीं होती है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी में क्या, तो डैम में जो वाटर होता है वहां पर पोटेंशियल एनर्जी, क्योंकि वहां पर जो पानी रहता है वो स्थिति में रहता है, ठीक है, तो उसके कारण जो उसकी ऊर्जा होती है उसको हम स्थितिज ऊर्जा या पोटेंशियल एनर्जी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं, a boy weighing 400 newton climbs a vertical ladder, the work done by him. तो 400 न्यूटन का बालक है और वो सीढ़ी पर चढ़ रहा है, तो यानी W equal to क्या, जहां पर फोर्स उसका नीचे की ओर लग, ऊपर की ओर लग रहा है और ऊपर ही की ओर क्या हो रही है, गतिमान हो रही है, तो W equal to क्या, F into D, means 400 into क्या हो जाएगा 2, मीन्स आपका कितना आ जाएगा 800 joule is correct answer for this question.
नेक्स्ट पढ़ते हैं question number 30, find the work done in moving a body of 100 kilogram through a distance of 16 metre if mu equals to 0.25। तो पहले अगर हम बात कर लें कि इस ऑब्जेक्ट को हिलाने के लिए कितना हमें फोर्स लगाना पड़ेगा, तो आप लोगों ने फ्रिक्शन में पढ़ा हो गया कि force applied force equal to क्या होता है, म्यू। म्यू मीन्स क्या, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन और इनटू नॉर्मल रिएक्शन। तो ये आपका क्या है, ये कोई बॉडी है जिसका क्या है, ये कितना है 100 किलोग्राम, तो नॉर्मल रिएक्शन यहाँ से कितना हो जाएगा, ये इसका बल नीचे काम करेगा 100 किलोग्राम का, तो 100 किलोग्राम का ऊपर भी काम करेगा जिसको हम बोलते हैं नॉर्मल। तो यहाँ से हो जाएगा coefficient of friction, this is 0.025 and normal reaction means 100। तो यहाँ से आपका क्या आ जाएगा 2.5 किलोग्राम। क्या आ जाएगा आपका 2.5 किलोग्राम। अब देखिए डिस्टेंस मूव्ड कितनी है, डिस्टेंस मूव्ड, तो डिस्टेंस मूव्ड इक्वल्स टू हो जाएगा आपका 16 मीटर। तो वर्क कितना हुआ, तो work equal to force into displacement means 2.5 into 10 means कितना 25 किलोग्राम मीटर। बट अब देखिए आपको 25 किलोग्राम मीटर में आंसर नहीं दिया हुआ है, आपको तो आंसर जूल में दिया गया है। तो you knows 1 kilogram metre equal to 9.8 joule. 1 kilogram metre equals to 9.8 क्या होता है, जूल होता है। बट सपोज करिए यहाँ से गलती हो गई थोड़ी सबसे, यहाँ पर 10 रख दिया है, आपको 16 पुट करना है, तो 16 जब पुट करेंगे तो 2.5 इंटू 6 कितना हो जाएगा यहाँ से, तो 16 5 जो 80 के 0 कैरी आया 8 और 16 2 जो 32 और 8 40, तो यहाँ से आपका हो जाएगा 40 किलोग्राम मीटर। अब इसको किसमें कन्वर्ट करना है, you how to convert it into joule. तो जूल में कन्वर्ट करने के लिए आप इस किलोग्राम मीटर में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 9.8 में। तो 40 इंटू 9.8 कितना हो जाएगा, तो मतलब आपका 98 इंटू 4, ठीक है। तो 98 इंटू 4 मतलब 100 इंटू 4 400, और 400 में से 8 घटा दो तो 392 joule. 392 joule is the correct answer for this question. Next पर चलते हैं। If a pump can raise 100 litre of water through a height of 200 meter in 1 minute. एक हाइट कितनी है, एक पंप है वो 100 लीटर, 100 लीटर को हम किलोग्राम में चेंज कर लो तो 100 लीटर मीन्स कितना हो गया, सपोज करिए 100 किलोग्राम। वाटर को क्या करता है, 200 मीटर तक चढ़ाता है, तो कितने मिनट में, एक मिनट में। तो एक मिनट में वर्क डन कितना हुआ, तो work done by pump in 1 minute पहले निकाल लो, तो work done by pump in 1 minute, in 1 minute कितना हो गया बोलो, 1 मिनट में कितना, तो कितना फोर्स लगा रहा है, 200 मीटर हाइट है और 100 लीटर ऑफ वाटर मीन्स कितना हो गया, 100 किलोग्राम।
और इनटू 200 मीटर तक जा रहा है, तो 200 और ये आपका कितना हो जाएगा 2 4 times 0 kilogram metre. This is the work done by pumping 1 minute. अब आपको क्या निकालना है, कितना एक घंटे में, तो बताओ एक मिनट में इतना कर रहा है तो 1 आवर में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट। तो 60 मिनट का मतलब इसको 60 से और गुणा करो तो 2 4 टाइम 0 इंटू 60, तो ये एक घंटे में वर्क निकल आएगा। सॉल्व कर लो, 6 2 12 और इंटू कितना हो जाएगा 10 to the power 5 kilogram metre. अब फिर वही समस्या नहीं, वही समस्या नहीं, यहाँ पर इस बार किलोग्राम मीटर में आंसर दिया गया है। तो first statement is the A is the correct answer for this answer, 12 into 10 to the power 5 kilogram metre. यदि जूल में दिया होता तो इसको हम किस में कन्वर्ट कर लेते, 9.8 से मल्टीप्लाई करके हम क्या कर लेते, इसको कन्वर्ट कर लेते। How much work is done by a man climbing to the top of a hill. 900 metre high hill पर क्या चढ़ रहा है, वो चढ़ रहा है और उसका मास कितना है, 70 किलोग्राम है। तो W equal to क्या होता है, F into D, और F की वैल्यू कितनी, 70 किलोग्राम, और D की वैल्यू कितनी, 900 मीटर। भाई अपने भार के बराबर तो बल लगाएगा, तो 70 70 कितना, 7 9 63 और 000, तो ये आ जाएगा किलोग्राम मीटर। क्या आ जाएगा, किलोग्राम मीटर। अब इसको न्यूटन में चेंज करोगे तो 63,000 इंटू 9.8 मीन्स आपका हो जाएगा 98 गुणे 6300। ठीक है, गुणा कर लो जरा सा, इसको गुणा करो कितना आएगा, तो देखिए 98 इंटू 6300 आपका आ जाएगा 617400 जूल। जब इसको किलो जूल में कन्वर्ट करोगे तो 1000 से क्या कर दोगे, डिवाइड कर दोगे, तो आपका कितना आ जाएगा 617.4 किलो जूल। फर्स्ट ऑप्शन क्या है, करेक्ट होगा, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। Then next की बात करते हैं। One pump discharges 1000 litre of water in 12 minutes to height of 25 meters. Find the HP required for the pump if its efficiency is 85%. क्या है, अगर एक पंप है जो 10,000 लीटर ऑफ वाटर 12 मिनट में क्या करता है, डिस्चार्ज करना है उसको, हाइट ऑफ 25 मीटर तक क्या करना है, उसको चढ़ाना है। फाइंड the HP, कितने HP की आपको मोटर क्या होगी, रिक्वायर्ड होगी, कितने HP की मोटर आपको क्या होगी, रिक्वायर्ड होगी, यदि इसकी एफिशिएंसी कितनी हो, 85%। तो देखो क्वांटिटी ऑफ वाटर क्या हो गया आपका, क्वांटिटी ऑफ वाटर 10,000 लीटर्स हो गया। ओके, 10,000 लीटर को हम यहाँ पे लिख सकते हैं 10,000 किलोग्राम भी लिख सकते हैं। ओके, अब देखिए टाइम टेकन कितना है, 12 मिनट। टाइम टेकन कितना, 12 मिनट, 12 मिनट। कितने मीटर, तो हाइट इक्वल टू 25 मीटर। तो यहां से इसकी हम क्या निकाल लें, पावर निकाल लें। क्या निकाल लें, पावर। तो पावर आप निकालो तो पावर इक्वल टू क्या होता है, वर्क अपॉन टाइम। वर्क कितना, 10,000 इंटू टाइम कितना, 12 मिनट। ठीक है, तो 12 मिनट को आप क्या करोगे, 10,000 और इंटू कितने मीटर, 25 मीटर, और अपॉन टाइम कितना आपको 12 मिनट, कितना लगेगा, 12 मिनट। तो ये बताओ किसमें आ जाएगा, ये तुम्हारा किलोग्राम मीटर में आ जाएगा। किसमें आ जाएगा, किलोग्राम मीटर में आ जाएगा। Okay, sorry kilogram metre second में आ जाएगा। ठीक है, सेकंड में नहीं, मिनट में आएगा। 12 मिनट दिया गया है, इसको हम उसमें कन्वर्ट करेंगे 12 इंटू 60, तो ये आपकी पावर आ जाएगी किसमें, किलोग्राम मीटर पर सेकंड में। पावर किसमें आ गई, किलोग्राम मीटर पर सेकंड में। अब अगर इसको एचपी में चेंज करना है तो आपको हमने प्रीवियस वीडियो में क्या पढ़ाया था, प्रीवियस वीडियो में पढ़ाया था कि 75 किलोग्राम, 75 किलोग्राम मीटर पर सेकंड क्या होता है मैट्रिक सिस्टम में, एक हार्स पावर के बराबर। इसको एक हार्स पावर के बराबर। तो ये कितना है, इतना। तो अगर इसको हम क्या करते हैं, 75 से मल्टीप्लाई कर दे तो ये हार्स पावर में कन्वर्ट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। एक बार फिर से मेरी बात को समझो, यहां पर आपने पावर निकाला, power equal to W upon T। W means क्या, F into D, यानी क्वांटिटी ऑफ वाटर 10,000 लीटर्स, इसको 10,000 आपने रख दिया किलोग्राम में, और इंटू कितने मीटर चढ़ा रहा, 25 मीटर, कितने सेकंड में, तो 12 इंटू 60 सेकंड में। तो आपका ये क्या आ गया, किलोग्राम मीटर पर सेकंड। अब देखो आपको मैंने क्या पढ़ाया कि एक एचपी कितने के बराबर होता है, तो 1 एचपी मैट्रिक सिस्टम में आपका कितना होता है, 75 किलोग्राम मीटर पर सेकंड के क्या होता है, बराबर होता है। तो ये तुम्हारे पास कितना है, इतना है, कितना, 10,000 और इंटू 25 अपान 12 इंटू 60 और इंटू कितना, अब इसको 75 से भाग दे दो तो एचपी में चेंज हो जाएगा भाई किलोग्राम मीटर पर, तो 75 से आप भाग दे दो, सॉल्व कर लो, 25 1 जा 25, 25 3 जा 75। तो जब इसको आप सॉल्व करोगे तो अप्रॉक्सीमेट आपका कितना आएगा, एक बार हम लोग सॉल्व कर लेते हैं आसानी से, तो आसानी से हमारे हो जाएगा। तो आप निकालिए 12 6 जा कितना होता है 72, 720 और इंटू 3 मीन्स 3 2 जा 6, 3 7 जा 21। तो आपका कितना आ जाएगा 10,000, कैंसिल करते हैं एक बार, 10,000 डिवाइड बाय 2160, 2160, तो आपका कितना आ जाएगा अप्रॉक्सीमेट आपका आ जाएगा 5.446, ठीक है, HP कितना आ जाएगा 5.446 HP। जब आप करेंगे तो आपका ये कितना आ जाएगा 5.446 HP, ठीक है। ओके सॉरी, ये अभी अभी इसमें काम बचा है, आपने ये निकाल लिया, ये क्या निकला है आपका BHP, क्या निकला BHP। इतना हार्स पावर आपको रिक्वायर्ड होगा, बट आप इसकी इफिशियंसी कितनी, इफिशियंसी 85% है। तो यहां से इफिशियंसी की अगर बात करें तो इफिशियंसी मींस क्या हो जाएगा 85% मींस कितना, अगर इसको 100 में कन्वर्ट करेंगे तो ये एफिशिएंसी कितनी निकल जाएगी 85/100। तो यहां से क्या करेंगे, इसको इफिशियंसी निकालने के लिए यहां से फिर से जाएंगे, एफिशिएंसी इक्वल टू क्या होता है बोलो, एफिशिएंसी इक्वल्स टू क्या होता है आपका BHP अपान IHP। तो आपको IHP निकालना है, तो IHP equal to क्या हो जाता है BHP अपान इफिशियंसी। तो BHP आप इतना निकाल चुके हो 10,000 इंटू 25, ठीक है, आप इतना निकाल चुके हो 10,000 इंटू 25 अपान 12 इंटू 60 इंटू 75। अब BHP अपान इफिशियंसी, इफिशियंसी तुम्हारी 85/100 है, तो अपान क्या करोगे 85/100 है, तो जब इसको करोगे तो ये 85 यहां हो जाएगा मल्टीप्लाई और 100 यहां पर हो जाएगा मल्टीप्लाई, और जब इसको तुम सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 5.446 HP। This is the correct answer for this question. Next बात करते हैं, a man weighing 60 kilogram runs up a flight of stair 3 metre. तो वर्क कितना हो गया इसके लिए, W बराबर F into D। F कितना है 60 किलोग्राम और कितना है 3, तो आपका 60 इंटू 3 मीन्स कितना हो जाएगा 180, कितना हो जाएगा 180। और 180 ये आप क्या का किलोग्राम मीटर, कितना आ गया किलोग्राम मीटर। किलोग्राम मीटर को तुम किसमें कन्वर्ट कर लो, जूल में कन्वर्ट कर लो, तो 180 इंटू 9.8 कितना हो जाएगा भाई, 180 इंटू 9.8 मीन्स आपका आ जाएगा 764 वाट, सॉरी जूल। कितना आ जाएगा, जूल। अब कैलकुलेट the power, तो पावर इक्वल टू क्या होता है आपका W upon T। W की वैल्यू 1764 और बाई 4, जरा सा एक बार भाग दे दो, 1764 बाई 4 इक्वल्स टू आपका आ जाएगा 441 वाट। ओके, नेक्स्ट पे चलते हैं। A pump can raise 1500 litre water per minute. तो कितना वाटर कर सकता है, 1500 लीटर वाटर। 1500 लीटर को हम यहाँ पर क्या लिख देंगे, 1500 किलोग्राम पर मिनट। ठीक है, पर मिनट का मतलब कितना हो गया आपका, पावर जब निकालेंगे, जब यहाँ से एचपी की गणना करेंगे तो एचपी की गणना कैसे होती है बताओ। तो पहले आपको क्या निकालना होगा, वर्क। वर्क निकालो कितना होगा, 1500 इंटू कितना, 21 मीटर, तो 1500 गुणे 21 हो गया, बटे पावर निकालो तो power equal to W upon T, तो यहां से आ जाएगा 15 इंटू 21 अपान टी कितना हो गया, 21 मिनट। तो 21 मिनट को आप किस में कन्वर्ट करोगे, सॉरी 21 मीटर है, पर मिनट हो गया, तो 21 मीटर है, 15 टू 20 पर मिनट है, तो पर मिनट का मतलब क्या हो गया, अपान 60 कर दोगे भाई, 15 इंटू 2 21 अपान 60। और इसको अब तुम्हें एचपी में कन्वर्ट करना है, तो एचपी में कन्वर्ट करने के लिए आपको बताया किससे मल्टीप्लाई डिवाइड कर दोगे, 75 से। क्यों? क्योंकि 75 किलोग्राम मीटर पर सेकंड आपका किसके बराबर होता है, 1 एचपी के बराबर होता है। जब इसको आप सॉल्व करोगे तो कितना आंसर आएगा, सॉल्व करिए तुरंत, तो 1500 इंटू 21 आपका कितना हो जाएगा, 3031 500, 500 अपान 60 इंटू 75, 60 इंटू 75 आपका हो जाएगा 4500। ठीक है, 00 से 00 कैंसिल, आप क्या कर दीजिए 315 डिवाइड बाई 45, तो आपका कितना आ जाएगा 7 HP is the correct answer for this question. Okay, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो stress and strain और मूवमेंट वेलोसिटी एंड डिस्टेंस से संबंधित होंगे। तो इस तरीके से हमारी वीडियो को अपना प्यार देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो में शुरुआत में कुछ कमियां हो सकती हैं, लेकिन इस तरीके से अगर आपका प्यार और सहयोग मिलता रहेगा तो निश्चय ही हम लोग अपनी कमियों को एक दिन पूरा करते हुए ऊंचाई के उच्च शिखर तक पहुंचेंगे।
आपको बस सहयोग करना है, आपको मोटिवेट करना है, जिससे हम अपनी बात को अन्य विद्यार्थियों तक पहुंचा सकें और आसानी से अपने ज्ञान का प्रचार प्रसार कर सकें। Thanks for watching my video.